हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ Vegetation के बारे में। The following major types of vegetation may be identify in your country. तो हमारी कंट्री में पाए जाते हैं ये देखो, tropical evergreen forest, tropical deciduous forest, tropical thorn, thorn forest and scrubs, montane forest and mangrove, mangrove forest. तो अकेले अकेले के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। Tropical evergreen forest. These forests are restricted to heavy rainfall area of the Western Ghat and island group of Lakshadweep, Andaman, Nicobar, uh, upper part of the Assam and Tamil Nadu coast. तो यहाँ पे ये जो ये ट्रॉपिकल जो एवरग्रीन फॉरेस्ट है ये उस पार्ट में पाए जाते हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है। कौन कौन से? वेस्टर्न घाट में। वेस्टर्न घाट तो पता है, ये देखो जैसे हमारा जो साउदर्न वाला पार्ट है तो ये वाला इधर वाला पार्ट, ओके, वेस्टर्न घाट में और लक्षद्वीप में, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में, जो असम का अपर पार्ट है, तमिलनाडु कोस्ट में, इन एरिया में ये ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। क्योंकि ये हमने प्रीवियस जो पार्ट था इस चैप्टर का उसमें हमने देखा था कि क्वेश्चन थे, है ना, अभी कहाँ पे ज़्यादा पाए जाते हैं, ये आप देख सकते हो, ये इन एरिया में ज़्यादा फॉरेस्ट, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिए, they are at their best in area having more than, तो ये उन एरिया में होते हैं जहाँ पे 200 सेंटीमीटर तक की रेन होती है, with a short dry season, और, और ड्राई सीजन बहुत कम होता है इन एरिया में। The trees reach a great height, जो ट्रीज है वो बहुत ऊंचे ऊंचे तक पहुंच जाते हैं, 60 मीटर तक भी पहुंच जाते हैं। Since the region is warm and wet throughout the year, और इसीलिए ये जो रीजन है ये क्योंकि सारा सा, ये वार्म और वेट सा भी रहता है। It has a luxuriant vegetation for all kind, सभी तरह की आपको यहाँ पे Vegetation देखने को मिल जाएगी, ट्रीज भी, श्रब्स भी, क्रीपर्स भी, all type of a multilateral structure देखने को मिल जाएगा। There is a no defined time for a trees to shed their leaves, तो कोई पक्का टाइम नहीं है कि कब ये पत्ते अपने झाड़ देंगे। As such the forest appears green all year round, तो ये देखो नाम से ही आप पता लगा सकते हो एवरग्रीन फॉरेस्ट है, हमेशा हरे भरे ही रहते हैं और ये पत्ते वगैरह वो अपने झाड़ते हैं। बाकी मोस्ट ऑफ जो ट्रीज़ हैं वो अपने पत्तों को शेड करते हैं। तो ये देखो मैक्सिमम हाइट इतनी तक चली जाती है, ये देखो दिखाया गया है। ओके, बढ़ते ही रहती हैं ये। आगे ये देखो, ये देखो मैप बहुत ये अच्छा है, देखे, देख सकते हो आप। दे-, देखा है ना हमने ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट जो हमने देखे हैं वो कौन कौन से, ये देखो यहाँ पे पाए जाते हैं, ये देखो लक्षद्वीप में, अंडमान एंड निकोबार में, ये तमिल इधर वाले एरिया में, और ये देखो असम वाले एरिया में, ये वाले एरिया सभी जो ग्रीन कलर की शेड की हुई है उन एरिया में ये सारे पाए जाते हैं। Study the given map for the forest cover and try to find the reason as to why certain states have been a forest area as compare to other. तो ये देखो पहले इसी को स्टडी करती हैं, है ना। तो यहाँ पे भाई ज़्यादा क्यों है, है ना, यहाँ इन एरिया पे ज़्यादा क्यों है, क्योंकि हमने जो अगर आपने क्लाइमेट वाला चैप्टर अच्छे से मेरा सुना होगा तो उसमें मैंने आपको समझाया था कि यहाँ पे ये वही एरिया है जहाँ पे आपको ज़्यादा बारिश देखने को मिलेगी। जहाँ पे ज़्यादा बारिश होती है तो यहाँ पे उन पे ही ये जो पेड़ हैं पाए जाते हैं, लंबे लंबे होते हैं, सिक्सटी मीटर तक भी पहुँच जाते हैं, इनकी हाइट बहुत होती है और ये सदाबहारी ही रहते हैं। ओके, और ये ट्रॉपिकल डिसाइडियस फॉरेस्ट ये वाले एरिया में पाए जाते हैं, ये देख रहे हो, ये वाला जो कलर शेड किया हुआ है, ये देखो ये वाला कलर, ये sorry okay sorry for that. तो ये वाला एरिया है ना, ये देख रहे हो ना, ये वाला सारा एरिया, ये ट्रॉपिकल डिसाइडियस है। आगे मैनग्रोवर, ये देखो ये वाला है मैनग्रोवर, ये वाला कलर, ठीक है, ये ऊपर भी है, ओके, ये देखो ऊपर वाले। और उसके बाद है मैनग्रोवर, मैनग्रोवर ये देखो ये कोस्टल वाले एरिया में, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, ये वाले एरिया में ही मिलते हैं mangrove forest. Tropical thorn forest, thorn forest हम हमें ये देखो ये इस एरिया में, या देखो यहाँ वाला एरिया है, ये वाला एरिया है, इस एरिया में, ठीक है, इस तरह से डिवीजन है हमारे यहाँ पे। आगे हम पढ़ रहे थे तो ये ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट के बारे में ही पढ़ रहे थे ना हम। तो some of the commercial important trees of this forest are, तो यहाँ पे कमर्शियल इंपॉर्टेंट ट्रीज भी मिल जाते हैं, जैसे कि ebony, ebony, mahogany, rosewood, rubber, cinchona, तो ये हमें मिल जाते हैं। द कॉमन एनिमल्स यहाँ पे इन फॉरेस्ट में elephant, monkey, lemur, lemur, deer, one horned rhinoceros, ये सब कुछ इन जंगलों में, असम के और वेस्ट बंगाल के जंगलों में मिल, मिल जाते हैं। Okay, beside these animal plenty of bird, इससे बिना भी बहुत से आपको पक्षी देखने को मिलेंगे, बैट, स्लोथ, स्कॉर्पियंस और स्नेल्स भी यहाँ पे इन जंगलों में आप देख सकते हो। आगे है ट्रॉपिकल डिसाइडियस फॉरेस्ट। तो पहले तो मैं मैप में सबको दिखा चुकी हूँ ना कहाँ कहाँ पे हैं। They are the most wide spread forest of India, ये बहुत बड़ी मात्रा में पाए जाते हैं। They are also called the monsoon forest, इनको मानसून फॉरेस्ट भी बोला जाता है। और ये spread over the region receiving rainfall, ये उन एरिया में पाए जाते हैं जहाँ पे 200 सेंटीमीटर से लेकर 70 सेंटीमीटर तक की बारिश होती है। Trees of this forest type shed their leaves For about six to eight weeks in a dry summer. तो जब सूखी गर्मी पड़ती है तो ये सिक्स टू एट वीक के लिए ये अपने पत्ते झाड़ देती हैं। Okay, tropical deciduous forest. Okay, on the basis of the availability of water these forest are further divided into moist and dry deciduous. तो आगे भी इनको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है इनको। ओके, कौन कौन से, एक है, uh, एक तो है एक है ड्राई डिसाइडियस, एक है वेट वाले, ठीक है, जहाँ पे पानी अच्छे से मिल जाती हैं। The former is a found in area, जो फार्मर फॉरेस्ट हैं वो उन एरिया में मिल जाते हैं जहाँ पे बारिश है ना वो टू हंड्रेड सेंटीमीटर से वन हंड्रेड सेंटीमीटर के बीच में होती है। These forest exist therefore a mostly in the eastern part of a country. Okay, ये ईस्टर्न पार्ट में ही पाए जाते हैं कंट्री के ईस्ट वाले पार्ट में, नॉर्थ वेस्ट में, नॉर्थ वेस्ट स्टेट में, along with the foothill of Himalaya, Jharkhand, west Odisha और छत्तीसगढ़ वाले इलाके में आपको ये डिसाइडियस फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे। And on the eastern slopes of the Western Ghats teak is the most dominant species. Teak, यहाँ पे टीक नाम का जो पेड़ है वहाँ पे इसमें यहाँ पे बहुत मिलेंगे आपको। बैम्बू, साल, शीशम, sandalwood, khair, kusum, Arjun and mulberry are other commercial important species. ये भी, इनका भी बहुत ज़्यादा इससे अच्छे पैसे कमाए जाते हैं। ये देखो ट्रॉपिकल डिसाइडियस फॉरेस्ट आप देख सकते हो। ओके, तो ये देखो पिक्चर भी बहुत अच्छे से दिखाई गई है आपकी बुक में, है ना। आगे the dry deciduous forest are found in area, ये किस एरिया में पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं जहाँ पे हंड्रेड सेंटीमीटर से लेकर सेवेंटी सेंटीमीटर तक बारिश होती है। These forest are found in the rainier part of the peninsular plateau. ये रेनियर पार्ट में पा, पार्ट में पेनिनसुलर प्लेटू में, पेनिनसुलर प्लेटू का समझते हो ना, जो हमारा सदर्न वाला पार्ट है। पेनिनसुलर मीन्स जो पा, पार्ट ज़मीन का पार्ट जो तीन हिस्से से पानी से घिरा हुआ होता है। और plants of plains of Bihar and Uttar Pradesh में पाए जाते हैं। These are open stretches in in which are, uh, teak, sal, peepal, neem grow. A large part of this region has been cleared for cultivation and some parts in used for grazing. तो ये बहुत ज़्यादा पार्ट है ना इसका, तो वो काट लिया गया है। किसके लिए काटा गया है? ये काटा गया है कल्टीवेशन करने के लिए। In these forest the common animals, common animals कौन कौन से पाए जाते हैं? यहाँ पे lion, tiger, pig, deer, elephants पाए जाते हैं और बहुत सी वैरायटी के बर्ड्स, लिजर्ड, स्नेक्स और टॉर्टोइज भी यहाँ पे आप देख सकते हो। The thorn forest and scrubs, तो ये कहाँ पे पाए जाते हैं? ये वो वाले एरिया में पाए जाते हैं जहाँ पे सेवेंटी सेंटीमीटर से भी कम बारिश होती है। Natural vegetation है यहाँ पे जो पाई जाती है वो कांटेदार दरख्त होते हैं, झाड़ियाँ होती हैं। यहाँ पे जो Vegetation है वो north western part of the country में मिलती हैं, जिसमें semi arid area Gujarat, Rajasthan और मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, हरियाणा वाले पार्ट्स आ जाते हैं। Acacias, palms, euphorbias and cactus are the main plant species, ये वाले पाए जाते हैं स्पीसीज। ट्रीज हैं वो स्कैटर्ड होती हैं, हैव लॉन्ग रूट्स, और उनकी जो रूट है वो बहुत लंबी होती है, and penetrating deep into soil, और वो बहुत सॉइल के डीप चली जाती है क्यों वहाँ से मॉइस्चर लेने के लिए। The stems are succulent to a conserve water. Leaves are mostly thick, जो लीव्स होते हैं, पत्ते होते हैं इनके, वो थिक होते हैं और स्मॉल होते हैं इवेपोरेशन की वजह से। Okay, these forest give a way to thorn forest, तो ये थॉर्न फॉरेस्ट भी कहा जा सकता है इनको, और श्रब्स एरिड एरिया में पाए जाते हैं। आगे in these forest the common animals, यहाँ पे rat, mice, rabbits, fox, wolf, tiger, lion, wild asses, as horses और कैमल पाए जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हो ये थॉर्न फॉरेस्ट एंड स्क्रब्स ये वाले इस तरह के पाए जाते हैं, आप देख सकते हो। आगे आ जाता है माउंटेन फॉरेस्ट। माउंटेन फॉरेस्ट क्या है? इन माउंटेनियस एरिया, जो माउंटेनियस एरिया है जो डिक्रीज होता जाता है, माउंटेनियस एरिया है वो डिक्रीज होता जाता है temperature, temperature with increasing the altitude. देखो जी, टेम्परेचर मैं बहुत बार बता चुकी हूँ, जैसे जैसे हम ऊंचाई पे जाते हैं, वो जैसे कि पहाड़ों की तरफ जाते हैं तो वो वहाँ पे टेम्परेचर डिक्रीज होता जाता है। Lead to the corresponding change in the natural vegetation, इससे क्या होता है, Natural vegetation में भी चेंज होता है। As such, there is a succession of the natural vegetation belts in a same order as we see from the tropical to the tundra region. Okay, the wetted, uh, uh, temperate type of the forest are found between height. तो ये जो best wet sorry wet temperature forest है वो 1000 से 2000 मीटर वाले एरिया में आपको देखने को मिलेंगे। एवरग्रीन ब्रॉड, जो एवरग्रीन होते हैं ना उसके जो लीव्स होते हैं वो ब्रॉड होते हैं, चौड़े होती हैं, है ना। और ब्रॉड लीव्स होते हैं जैसे कि ओक और चेस्टनट प्रीडोमिनेंट, और fifteen hundred to three thousand metre तक हो सकते हैं ये। Temperate forest contain a coniferous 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 cone cone जैसे आपको वो मिलेंगे, ट्रीज मिलेंगे, जैसे कि पाइन, दियोदर, सिल्वर, सिल्वर फिर, स्प्राउस, सीडर, ये सब कुछ मिलेंगे। These forest cover mostly the southern slopes of the Himalaya place having a high altitude in the southern and northern eastern part. At higher elevation, जैसे जैसे आप ऊंचाई पे जाते हो जो टेम्परेचर है, ग्रास लैंड्स आर अ कॉमन, तो ग्रास लैंड आपको कॉमन देखने को मिलेगा कि हरा भरे देखने को मिलेंगे वहाँ पे एरियाज।
At high altitude, जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाओगे, जनरली मोर देन थर्टी सिक्स हंड्रेड, सिक्सटी थ्री हंड्रेड से मीटर से भी, सी लेवल से भी ज़्यादा आपको ऊंचाई देखने को मिलेगी। Temperature forest and grassland give way to the alpine vegetation. Silver fir, junipers, pines, birches are a common trees यहाँ पे इन फॉरेस्टर्स में मिलते हैं। However they get a progressive stunned as they approach to the snow line. और मगर फिर भी जब ये स्नो लाइन पे पहुँचते हैं ना, तो यहाँ पे आपको प्रोग्रेसिव स्टंड, स्टंड मिल जाएँगे, रुक जाएँगे, ठीक है। Ultimately their shrubs and scrubs are merged into the alpine grassland. तो ये मिल जाती हैं वहाँ पे जाके, जो भी यानी कि मिक्स अप तरह की आपको Vegetation देखने को मिलेगी। दीज आर यूज, ये यूज़ किए जाते हैं, किस में यूज़ किए जाते हैं, ये यूज़ किए जाते हैं। ये देखो, पहले ये देखो, मैन, मैन, माउंटेन फॉरेस्ट, माउंटेन से तो समझ रहे हो ना, ये देखो जैसे जैसे ऊपर जा रही है तिकोने शेप होती जा रही है, ठीक है, ऐसे। ओके, तो यहाँ पे पढ़ रहे थे हम intensively for grazing by a nomadic tribe. तो ये नोमैडिक ट्राइब्स हैं जो घुमंतु होती हैं ना ट्राइब्स, जैसे कि गुज्जर और बक, बकरवाल्स, ये यूज़ करते हैं। एट हायर एल्टीट्यूड, जैसे जैसे आप ना हायर एल्टीट्यूड की तरफ जाते हो, mosses and lichens form part of the tundra vegetation. The common animal, जो कॉमन एनिमल इस फॉरेस्ट में पाए जाते हैं, कश्मीर, कश्मीर स्टे, स्टेग है, स्पॉटेड डियर है, शीप है, शीप है और जैक रैबिट्स है, तिब, Tibet antelope, yak, snow leopard, squirrel, shaggy horn, wild ibex, bear and rare red panda and sheep and goat, ये सब कुछ थिक एयर से आप में आपको मिल जाएँगे। आगे है mangrove, mangrove forest. Mangrove, mangrove forest बहुत डिफरेंट टाइप ऑफ फॉरेस्ट है, है ना। तो ये देखो डिफरेंट कैसे हैं। ये जो मैनग्रोव टाइडल फॉरेस्ट है found in the area of the coastal influence by tides. तो ये ना कोस्टल, कोस्ट वाला तो समझ रहे हो, समुद्री तट वाले इलाकों में मिलेंगे आपको। ओके, टाइड के इन्फ्लुएंस से बनते हैं। Okay, mud and a silt get accumulated on such coast. तो जब ना मड, गारा वगैरह इकट्ठा हो जाता है, दलदल सी बनने लग जाती है उस कोस्टल एरिया में। Dense mangrove are commonly variation with the roots of the plant submerged under water. तो ये जो रूट्स है ना, आपको वैसे भी आपको ना रूट्स ऊपर उठी हुई दिखाई देंगी, तो सबमर्ज ऐसे लग जाएँगे कि आपको पानी में खड़े हैं वो दरख्त, है ना। The delta of the Ganga, Mahanadi, Krishna, Godavari, Kaveri are covered with such Vegetation. तो यहाँ पे इन नदियों पे आपको इस तरह के मैनग्रोव फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे, ट्रीज देखने को मिलेंगे। जो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है, सुंद-, सुंदरी ट्रीज यहाँ पे मिलेंगे जो प्रोवाइड करते हैं ड्यूरेबल हार्ड टिम्बर, जिससे हार्ड टिम्बर मिलती है। पाम, कोकोनट, क्योरा, अगर, ये सब कुछ भी और पार्ट्स ऑफ डेल्टा में पाए जाते हैं। तो ये है रॉयल बंगाल टाइगर, ये फेमस एनिमल है जहाँ जो यहाँ पे पाया जाता है। टर्टल, क्रोकोडाइल और आ घड़ियाल्स एंड स्नेक्स ये भी पाए जाते हैं। ये देखो ऐसे, ये देखो जो इसकी जड़ें हैं ना, जड़ें ये देखो पानी में ऐसे गिरा पड़ा है, ऐसे लगता है, है ना। ये मैनग्रोव फॉरेस्ट है। Let's discuss, discuss what will happen if plants and animal disappear from the earth surface. तो सोच कर देखो, ऐसा इमेजिन करके देखो, अगर इस धरती पे प्लांट्स ना हो, एनिमल्स ना हो, तो क्या होगा? Can human be survive under such situation? क्या ह्यूमन बीइंग सर्वाइव कर पाएगा? क्या कर पाएगा? बताइए, बताइए। Okay, why is diverse, uh, uh, biodiversity necessary and why should it be a conserve? भाई अगर ये नहीं होंगे तो भी खाना तो हमें कहाँ से मिलता है? तो ह्यूमन बीइंग एनिमल से और ये, अ, प्लांट्स पे ही निर्भर करता है खाना खाने के लिए। खाना हम क्यों खाते हैं? जीवित रहने के लिए। अगर ये नहीं होंगे तो हम भी नहीं होंगे, ये वाली बात है। आगे मेडिसिनल प्लांट्स, मेडिसिनल प्लांट्स देखते हैं। मेडि-, मेडिकल यानी कि मेडिसिन में भी यूज़ किए जाते हैं प्ला-, ये प्लांट्स हैं, ठीक है। India is known for its herbs and spices. तो अब पुराने प्राचीन समय से ही जो हमारा इंडिया है वो अपने हर्ब्स और जो स्पाइसेस मसालों के लिए जाना जाता है। 2000 प्लांट्स हैं जो डिस्क्राइब किए गए हैं आयुर्वेदा में, और जिसमें 500 हैं वो रेगुलर यूज़ में हम करते हैं। जो world conservation union red list में, अ, उसने, उन्होंने 352 मेडिकल प्लांट्स दिए हैं, जिसमें 52, अ, वो हैं वो क्रिटिकली थ्रेटेंड हैं और 49 एंडेंजर्ड हैं, यानी कि वो ख़त्म होने वाली हैं, है ना। द कॉमन यूज्ड प्लांट्स जो कॉमन यूज़ करते हैं वो है सर्पगंधा। सर्पगंधा used to treat blood pressure. ये स-, अ, सर्पगंधा है, ये जो ब्लड प्रेशर को, अ, टी-, अ, के, अ, जब ब्लड प्रेशर ठीक नहीं होता तब यूज़ हो, अ, हुआ होता है और ये इंडिया में ही मिलता है। देन आ जाता है, अ, देन हमारा आ जाता है जामुन। Jamun the juice from the ripe, जो जामुन होता है ये जब पक जाता है, fruit is use to prepare a wine, तो वाइन, वाइन बनाने के लिए इसका यूज़ होता है। Which is a carminative and a diuretic and has a digestive property, जिससे वो हजम में हमारे, डाइजेस्टिव सिस्टम में अच्छा होता है। The powder of the seed is used for the controlling diabetes. जो इसकी गुठलियाँ होती हैं ना, जो सीड होते हैं इस जामुन के, उसको यूज़ किया जाता है डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए। ओके, ये देखो पहले तो फ्रूट है और उसके बीज भी है, नहीं तो इस वो भी डायबिटीज़ के लिए यूज़ किया जाता है। आगे है अर्जुन। अर्जुन क्या, the fresh juice of the leaf is a cure for a ear ache. Ear ache यानी कि कान में अगर दर्द है तो इसके पत्तों के जूस से इसका दर्द से निजात मिल सकती है। It is also use to regulate blood pressure के को रेगुलेट करने के लिए भी अर्जुन यूज़ किया जाता है। देन आ जाता है बबूल। ये जो लीव्स हैं वो आईज़ के लिए हमारे जो होते हैं उसके लिए यूज़फुल होती हैं। जो गम्स हैं, जो हमारे मसूड़े हैं, इनके लिए भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल होते हैं बबूल। और नीम, neem has high antibiotic and antibacterial properties. जो नीम है इसमें जो एंटीबायोटिक और एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट। ये नीम, नीम हमारे इंडिया में पाया जाता है। तुलसी, ये कफ एंड कोल्ड के क्योर के लिए यूज़ किया जाता है। आगे है कचनर। कचनर is used to cure asthma and तो अस्थमा और उल्सर नाम की बीमारियों से निजात दिलाता है। The buds and the roots are good for digesting problem. तो डाइजेस्टिव प्रॉब्लम है तो, तो भी इसके रूट्स बहुत अच्छे होते हैं। Identify more medicine plant in your area. आपके एरिया में अगर और भी प्लांट्स हैं तो आप बता सकते हो। Which plants are used to as a medicine by local people to cure a some disease. तो जैसे कौन कौन से आपके एरिया में किस किस तरीके से यूज़ किया जा सकता है वो बता सकते हो। ये सोर्स है medical plants by a doctor S K Jain, fifth edition 1994, National Book Trust of India. Okay, तो wildlife के बारे में हम बाद में नेक्स्ट उसमें पढ़ाऊंगी मैं पार्ट में। तो ये एक्टिविटी देख लेते हैं। Can you identify the type of the forest shown in this picture? ये देखो किस टाइप का है। Okay, identify some trees in it. तो ये ट्रीज आइडेंटिफाई कीजिए, वैसे सभी एक ही what type of a similarity, similarity similarity आपको किस तरह की देखने को मिल रही है, किस तरह का ये रीजन है, तो आप देख सकते हो। ऊपर तो देखो ये हिमालय है और ये यहाँ पे है, तो यहाँ पे देखिए आप। ओके, wildlife के बारे में हम नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। Thank you and God bless you.